गड्डी गोदाम में ओयो टाउन हाउस होटल के कमरे में चल रहे देह व्यापार अड्डे पर पुलिस ने छापा मारा। पुलिस ने पीड़ित युवती को छुड़ाकर आरोपी रोशन उर्फ सलमान राजेश डोंगरे को हिरासत में लिया है। यह कार्रवाई अपराध शाखा पुलिस विभाग के मानव तस्करी विरोधी दस्ते और सामाजिक सुरक्षा विभाग के दस्ते ने संयुक्त रूप से अंजाम दिया है।
गड्डी गोदाम में ओयो टाउन हाउस होटल के कमरे में चल रहे देह व्यापार अड्डे पर पुलिस ने छापामार कार्रवाई कर एक पीड़ित युवती को छुड़ाकर उसे अपनी हिरासत में लिया। महिला दलाल आरोपी रोशन उर्फ सलमान राजेश डोंगरे ट्रस्ट लेआउट पांड्रा बोड़ी अंबाझरी निवासी को गिरफ्तार किया गया। बताया जाता है कि आरोपी पहले ऑटो चलाया करता था, उसके बाद वह देह व्यवसाय के धंधे से जुड़ गया। वह युवतियों को होटलों में ले जाकर उनसे देह व्यापार कराता था। यह कार्य वह करीब तीन से चार साल से कर रहा था। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार अपराध शाखा पुलिस विभाग के मानव तस्करी विरोधी दस्ते और सामाजिक सुरक्षा विभाग के दस्ते ने संयुक्त रूप से इस कार्रवाई को अंजाम देते हुए गड्डी गोदाम में ओशो टाउन हाउस होटल में चल रहे देह व्यापार अड्डे पर छापामारी की।
ओयो हॉटेलचे भरपूरसे ब्रांचेस नागपूरला आहे आणि बऱ्याच ठिकाणी ओयो हॉटेलमध्ये अशा प्रकारचे व्यवसाय चालते हे माहिती होती आम्हाला. आणि ह्या प्रकारचे व्यवसाय सुरू आहे. ही टीप भेटल्यानंतरच आम्ही त्यावर वर्कआउट केलं आणि त्याच्यावर रेड केलं आणि हा व्यवसाय जवळपास जो आरोपी आहे हा कमीत कमी दोन ते तीन वर्षापासून ह्या प्रकारच्या व्यवसायात तो गुंतलेला आहे आणि मुलींना बाहेर राज्यातून मागवितो आणि त्यांच्याकडून अशा प्रकारचे व्यवसाय करून घेतो.
आपको बता दें कि इस अड्डे से एक युवती को मुक्त कराने के बाद उसे देह व्यापार कराने वाले आरोपी रोशन उर्फ सलमान डोंगरे को भी गिरफ्तार किया गया। आरोपी रोशन गड्डी गोदाम परिसर में ओयो टाउन हाउस होटल में आर्थिक फायदे के लिए युवतियों से देह व्यापार करवा रहा था। फिलहाल पुलिस ने आरोपी रोशन पर पीटा एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है। INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भरद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।